निवस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब बहुत समय से वाउ संटास्टिक के चैनल पर कोई भी वीडियो नहीं आ पा रहा था समय नहीं मिल पा रहा था लेकिन अभी हाल फिलाल में एक स्नेक रेस्क्यू का वीडियो मैंने सूट किया था तो वह आप लोगों के साथ सेयर करने ज करूंगा ताकि आपको कभी ऐसी कोई जरूरुत आन पड़े तो आप उनको बुला सकते हैं आगे वीडियो को कंटिन्यू करने कोसिस करूंगा बहुत ज्यादा गैप ना हो बीच में समय नहीं मिल पाने के कारण कासी नहीं बलकि बहुत कासी गैप हो गया था वीडियो आन रहते हैं कमेंट जरूर कीजिएगा और वीडियो को सेर भी कर दीजिएगा चली वीडियो देख सेंगे यह स्नेक जो देख रहे हैं यह हॉस्पिटल की बाउंडरी लाइन पर कासी समय से बैठा हुआ था पर मैं टीम बुला चुका था और उसके बाद इसने वहां से चलना शुरू कर दिया तो फिर मैं इसके पीछे पीछे चलता रहा है यह देखने के लिए कि जब टीम आएगी तब इसकी आखरी लोकेशन क्या होगी जो मैं टीम के साथ सेर कर सकूंँ इस बीच मैंने टीम को कई बार फोन किया ताकि वो जल्दी से आ जाए क्योंकि मुझे लग रहा था यह कहीं बौंडरे आंडरी के अंदर न चला जाए जिससे इसका मिलना थोड़ा सा मुस्किल हो जाए और यह टीम के एक मेंबर हैं यह आ चुके हैं इन्होंने इसनेक को देख लिया है और रिकरटनाइज भी कर लिया है उनके इसाथ से यह एक रैट स्नेक है लेकिन इसकी लेंथ बहुत लंबी है अप्रॉक्स पाइब टू सिक्स्टीट का यह एक स्नेक है और अब दिक्कत की बात यह है कि उस समय एक खुली एरिया में था कितनी अच्छी हैं पर अब यह बाउंडरी वाल के अंदर जा चुका है जिसमें बाहर की तरफ लोहे की ग्रिल लगी है तो रेस्क्यू थोड़ाता और मुश्किल हो गया है पर देखते हैं यह लोग क्या करते हैं इस बीच कोसिस ही हो रही है कि वो और कहीं जाने न पाए यह देखें प्रेण के बीच से कैसे ऐसा लग रहा है जैसे यह हम लोगों को ताक रहा है देख रहा है और हम लोग इसको देख रहा है लेंथ देखिए आप कितनी मेरे क्याद से हाइट अप्रॉक होग ही है लेंथ 5268 इससे कम ज़्यादा नहीं होटती है यह बहुत लंबा है और यह बागी टीम के मेंबर भी आ चुके हैं और इन्होंने भी स्नेक को देख लिया है देखिया आपको बैतर यहीं रहा कि यह ज़ाड़ियों में नहीं कहीं चुका है सामने ही है ताकि धूनन न पड़े और जब तक प्रोग्राम बन पाता यह डिसाइड हो पाता कैसे क्या करना है तब तक आगे कि इस्तिती कुछ ज्यादा सही नहीं थी वह देखिये जाड़ियों में अब वह अंदर जाने लगा है जो की सही नहीं है पहले तो टीम मेंबर पहुंच रहे थे कि बाहर इसको किसी तरीके से निकाल लिया जाए तब रस्क्यू किया जाए पर पर टीम मेंबर को अंदर जाने का पैसला करना पड़ा और अब रस्क्यू की मंदर पहुंच चुकी है और सबने उसकी आखरी लोकेशन प्रेण के नीचे देखिए कि वह प्रेण के नीचे जा रहा है लेकिन जब धूमना शुरू किया गया तो भाई वह मिली नहीं रहा था बहुत देर ये रस्क्यू चला अब उतनी ही जगह पर उसका उसकी सर्चिंग की जा रही है पर वो तो ऐसा लग रहा जिसे विलुप्त हो गया अंदर बहुत खचड़ा भी खटा है जिसकी वह जैसे नीचे की जमीन जो है वो पोली है तो उसके नीचे जाने के बहुत ज़्यादा आसार है और नीचे नीचे वह अगर उसको स्पेस मिल गया तो कहीं भी निकल सकता है पर फोकस उसी पॉइंट पर है जहां पर उसको आपकी बार देखा गया दिवाल के नीचे कुछ फोपेन एरियाज जो पानी निकालने के लिए बने होते हैं वो पाए गए जिसके बाद टीम को लगा कि यह अब बांडरी वाल के अंदर जा चुका है और काफी देर सर्जिंग करने के बाद निरासा भरा फैसला यही था कि अब वो बांडरी वाल के अंदर जा चुका है और आप इस रस्क्री मेंशन को यहीं स्टॉप करते हैं पाकेटी मेंबर बाहर निकलने को ठेश पर एक मेंबर पिर वी अंदर लगा हुआ था इवा आप देखेंगे और जयात है इस नजर स्नेक पर पड़ गई और पो से बाकेटी मेंबर फो पिर अंदर बुलाया आर यह देखें पहले जाली को तिर्चा करकि के बाहन निकलने के वस्ता की जा रही है अभी सर्चीं ही चल रही है अभी एक स्टेज होगी जब यह होगा कि कतम करते हैं मिलने की उमीद ना के बराबर हो जाएगी फास्ट फावर्ड करके यसी लिए चला रहा हूं ताकि वीडियो बहुत लंबा ना हो जाए तो कि सर्चिंग काफी देर तक चली थी यही वह इस्तिती है जब इन लोग ने फैसला किया ताकि आप वो नहीं मिलेगा लेकिन यह ब्लैक टी सेट वाले भाई आप फिर भी अंदर डटे हुए थे और उनी की नजर दर आ लाज्ट टाइम फिर उस पर पड़ी और उन्होंने टीम मेंबर को वापत बुलाया यह अब मिल चुका है और अब उसकी निकालने की क्रोसिट में जारी है क्योंकि वह बहुत नीचे छेपा हुआ है यह देखिए यह देखिए वह मिला और पकड़ लिया गया है अब चलीए यह रेस्क्यू कंप्लेट हो चुका है जो यह देखिए बाहर निकालना रह गया है तब तक आप लोगों से एक बात पहूंगा कि आपके छेतर में भी ऐसी कई रेस्क्यू टीम होती हैं आप गूगल कीजिए या संभरांत लोगों से बाच्चित करके उन तक पहुँचिए और ऐसे जिम जूतिनों को मारने की बजाए उनके उनके इस्थान पर पुरच्चित पहुँचाया जाते हैं अभी इसको कलेक्ट करने के बाद इस टीम मेंबर की एक सदस्थ से आप लोगों से कुछ हैती ही रिक्वेश्ट करते नजर आएंगे डिस्क्रिप्टन में मैं कान्टूर के लोगों के लिए उम्मेती किरण संस्था का नंबर छोड़ूँगा जहां आप उनके संपर कर सकते हैं दो मिनट आजाओ जो लोग गूगल फेस्बूक इंस्सागर चलाते हों तो उसमें उम्मीर एक्रन देखना उसको रेटिंग करना और बोईश्लस के अर्टेकर ठीक है उम्मीर एक संस्था है तो दोनों को फॉलू करना लाइट करना और ज्यादा ज्यादा उसको शेल करना इन जीवों के लिए कुछ और कर सकें या ना कर सकें और इतना तो कर ही सकते हैं कि इन्हें जीने का अधिकार दे सकें ऐसी संस्था है इसमें हमारी आपकी मदद करती है